AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष शौकत अली हमारे साथ हैं। बात हो रही है कि यहाँ उत्तर प्रदेश से इनके नेता ओवैसी साहब चुनाव लड़ सकते हैं, तो शौकत अली जी से पूछते हैं कि आज इन लोगों ने एक मीटिंग की है, उस मीटिंग में क्या फैसला किया है। शौकत जी, क्या फैसला हुआ है और आप लोग क्या ओवैसी साहब को यूपी लाना चाहते हैं?
यकीनन आज की मीटिंग में ये फ़ैसला हुआ है कि उत्तर प्रदेश में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन लोकसभा का इलेक्शन कंटेस्ट करेगी और एक फ़ैसला ये भी हुआ है कि प्रदेश की जो कमेटी है वो एक प्रस्ताव बना करके भेजेगी अपने नेशनल प्रेसिडेंट को कि उत्तर प्रदेश की किसी लोकसभा सीट से हम उनको इलेक्शन लड़ाना चाहते हैं। अब ये आखिरी फ़ैसला उनका होगा, लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे ये फ़ैसला आखिरी उनका होगा।
क्या कुछ नाम तजवीज़ किया सक, किए जा चुके हैं कि कौन-कौन सी सीट हो सकती हैं जहां से चुनाव लड़ सकते हैं वो?
नहीं, उत्तर प्रदेश में 80 पार्लियामेंट की सीटें हैं और हम लोग इस चीज़ का जायज़ा ले रहे हैं कि कहाँ पे हमारा संगठन ज़्यादा मजबूत है और कैंडिडेट जहाँ से बेहतर है। हालांकि कई लोग हमसे संपर्क में हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, कैंडिडेट बहुत सारे, तो हम देखेंगे उसमें जो बेहतर होगा इंशाल्लाह उस पर हम लड़ेंगे।
तो प्रस्ताव तैयार हो गया आज की मीटिंग में और अब ये भेजा जाएगा ओवैसी साहब को?
यकीनन प्रस्ताव तैयार हो गया है और जल्दी एक टाइम लेकर के प्रदेश का एक डेलीगेशन मेरे साथ उनसे मिलेगा और सारी चीज़ों पे चर्चा करेंगे। जो भी फैसला होगा आखिरी फैसला राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का होगा।
तो AIMIM की उत्तर प्रदेश इकाई ने तय किया है कि ओवैसी साहब को यूपी से चुनाव लड़ाया जाएगा। etv bharat के लिए अखिलेश तिवारी, लखनऊ।